नमस्कार, ओम शांति। मेरा नाम Amit Vrema है और मैं जयपुर में सेंट विल्फ्रेड कॉलेज में पत्रकारिता विभाग के अंदर हेड ऑफ जर्नलिज्म डिपार्टमेंट हूँ, एचओडी। और साथ ही में मैं कम्युनिटी रेडियो पे एक रिसर्चर भी हूँ, पीएचडी मेरा चल रहा है। और ब्रह्म कुमारी मैं आज दूसरी बार आया हूँ, करीब पहले भी मैं एक बार आ चुका हूँ एक रेडियो के ही काम से। और आपको मैं बता दूँ कि ब्रह्म कुमारी आज मैं दूसरी बार आया हूँ, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि मैं मतलब दूसरी बार ही यहाँ पे पहुँचा हूँ। ऐसे लगता है कि शायद मैं पहले से यहाँ से आता जाता रहा हूँ और बहुत संपर्क में हूँ और हर तरीके से एकदम मतलब फैमिलियर मतलब बोलते हैं वो सारी चीज़ें मुझे फील होती हैं। और मेरा ये मैसेज है कि आज के टाइम में हर एक व्यक्ति कोई ना कोई काम कर रहा है, कोई ना कोई नौकरी कर रहा है, जॉब कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, लेकिन यहाँ आने पे जो सबसे बड़ी चीज़ जो फील होती है वो है कि आप अपने साथ साथ में जो इस, हमारा जो स्पिरिचुअलिटी है, हमारा जो एक फोकस होता है लाइफ का, वो अभी तक हम लोग अगर देखा जाए इस ब्रह्म कुमारी की दुनिया से बाहर हम सोचते हैं कि मुझे ये करना है वो करना है, लेकिन यहाँ पे हम आए क्यों हैं इस जीवन में, हमारा मतलब उद्देश्य क्या है और हमारा जो कनेक्शन है, मतलब एक हिंदुज्म ना बोल के भी एक ह्यूमैनिटीज़ का जो सबसे बड़ा कनेक्शन है, उन सब चीज़ों की हमें जानकारी मिलती है। और बहुत अच्छी चीज़ें जो पहले हमारे घर में दादी नानी या हमको जो लोग बताते थे वो बहुत चीज़ें कम्युनिकेशन वो ब्रेक हो चुका है, लेकिन यहाँ पे वो हम रूट कॉज से पकड़ के ओरिजिन से लेके और आज की लाइफ में उसका क्या सस्टेन है वो सब हमें देखने को और सुनने को मिल रहा है। और सबसे अच्छी चीज़ यहाँ आने के बाद में इतना इतने ज़्यादा लोग मतलब इतने क्राउडेड में है तो इतना यूनिटी और ह्यूमैनिटी जो एक तरीके से फॉलोअप हो रहा है एक गेट टुगेदर ग्रुप के अंदर, तो एक पॉजिटिव एनर्जी मतलब यहाँ पे मैंने फील करी है। तो आ, मैं मेरे आ, मैं खुद को अपना एक सौभाग्य मानता हूँ कि मैं यहाँ पे इतनी जल्दी पहले लास्ट टाइम मैं अभी मुश्किल से पंद्रह दिन पहले आया हूँ और उसके जस्ट बाद में मुझे एक मौका मिला है। तो धन्यवाद मीडिया विंग और प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय को। ओम शांति।